आज हम लोग चूले में आईस्क्रीम बना करके दिखाने वाले हैं तो आज हम आपको दिखाएंगे कि घर में ही उपलब सारे समान से आप आईस्क्रीम कैसे बना सकते हैं वो भी एकदम जैसा आईस्क्रीम आप बाजार से लेके खाते हैं तो मैंने चूले में लकडी को डाल दिया है और आग जला लिया है और इसमें मैंने एक कड़ाई को गर्म होने के लिए चढ़ा दिया है और अब हमें एक छलनी से करके दूद को छान लेंगे यहाँ पर मैंने दो किलो दूद का यूज किया है और आईस्क्रीम बनाने के लिए आप हमेशा मोटी तली वाली कड़ाई का ही यूज करें जिससे हमारा दूद ना जले आप लोग यहाँ पर अपने हिसाब से दूद की मात्रा को बढ़ाया घटा सकते हैं तो दूद में अब हम उबालाने देते हैं तो यह देखे दूद में धीरे धीरे उबालाना शुरू हो गया है तो अब हम इसे कल्ची से लगातार चलाते रहेंगे ताकि दूद के उपर का जो मलाई है वो उबल के बाहर ना आ जाए और हम इसे लगातार ऐसे ही चलाते रहेंगे तो जब तक हमारा दूद बॉइल हो रहा है तब तक चलिए हम एक छोटी सी तयारी कर लेते हैं तो हम एक कटोरी लेंगे और इसमें चार बड़े चमच मिल्क पाउडर का लेंगे और इसके साथ ही हम इसमें एक चमच डालेंगे गेहूं का आटा गेहूं के आटे से थिकनेस बहुत अच्छे से बन कर आती है और हम गेहूं का आटा उसी चमच से लेंगे जिस चमच से हमने मिल्क पाउडर लिया था और अब हम एक छोटा गलास दूद का लेंगे और इस milk powder में थोड़ा सा थोड़ा सा करके डालेंगे और milk powder का एक अच्छा सा paste बना लेंगे तो हमें दूद को एक बार में ही नहीं डालना है हमें इसे थोड़ा थोड़ा सा करके डालना है और इसका paste बना लेना है तो पेश्ट बन कर तयार है चलिए अब हम दूद को देख लेते हैं तो यह देखे दूद भी उबल कर लगभग आधा हो चुका है तो अब हम दूद में उस पेश्ट को डालेंगे जो मैंने अभी तयार करके रखा था तो हम पेश्ट को दूद में थोड़ी थोड़ी मात्रा करके डालेंगे और दूद को लगातार चलाते रहेंगे पेश्ट को कभी भी एक साथ ही दूद में ना डाले नहीं तो हमने जो गेहूं का आटे का यूज किया है उसके वज़े से दूद में गुठलियां पड़ सकती है पेश्ट डालने के बाद भी दूद को लगातार चलाते हुए तब तक पकाएं जब तक की दूद एकदम से थीक ना हो जाए आप देखेंगे कि चावल के आटे के वज़े से दूद जो है वो जल्दी ही एकदम से थीक होना इस्टार्ट हो गया है दूद जब थीक होना इस्टार्ट हो जाए तो अब हमें इसी स्टेज में चीनी को डाल देना है तो हमने यहाँ पर 100 ग्राम चीनी का यूज किया है तो आप लोगों को अगर अधिक मीठी चाहिए या फिर थोड़ी कम मीठी चाहिए तो आप लोगों यहाँ पर चीनी की मातरा को थोड़ा बढ़ाया और घटा सकते हैं चीनी को चला कर अच्छे से मिक्स कर लें जब चीनी इगल चाहिए तो आप हम इसमें अच्छे सेंट के लिए डाल देंगे थोड़ा सा इलाइची पाउडर और इसे अच्छे से मिक्स करके चलाते रहेंगे दो कीलो दूद को उबल कर आधा होने और गाढ़ा होने में लगबग आधे घंटे का समय लगा है और यहाँ पर हमने लकडी का यूज किया है लकडी हाई फ्लेम में जल रही थी इसलिए हमें आधे घंटे का समय लगा है आप लोगों को थोड़ा अधिक समय भी लग सकता है अगर आप लोग गैस या फिर किसी और चीज में बना रहे हैं तो यह देखें दूज एक दम कितने अच्छे से गाड़ी हो चुकी है वीडियो में देख पा रहे होंगे आप लोग तो अब हम जलती वी लकडियों को चूले से बाहर निकाल लेंगे और इस पेस्ट को दस मिनट के लिए ठंड़ा होने के लिए छोड़ेंगे हम इसे सामानिय टेंपरेचर पे ही ठंड़ा होने के लिए छोड़ेंगे तो दस मिनट हो चुके हैं और यह देखें दूद जो है वो थोड़ा थोड़ा जमना भी स्टार्ट हो गया है तो अब हम इस आदे दूद को एक दूसरे कर्टोरी में निकाल लेंगे आप लोग चाहें तो इसे ऐसे भी जमने के लिए दे सकते हैं लेकिन अगर आप लोगों को कलरफुल आइस्क्रीम खानी है तो चलिए हम आपको बताते हैं कि आइस्क्रीम को कलरफुल कैसे बना सकते हैं आईस्क्रीम को strawberry flavor देने के लिए आप यहां पर strawberry essence का भी यूज कर सकते हैं पर मेरे पास strawberry essence अबैलिबल नहीं है तो चलिये हम आपको दिखाते हैं कि हम हम आईस्क्रीम को pink color कैसे दे सकते हैं यहाँ पर मैंने food color का यूज किया है food color की मैंने चुटकी भर मातरा ली है और उसमें मैंने आधे चमय से भी कम पानी डाल कर उसका एक घोल बना लिया है और अब हमें उसकी भी 2 से 3 बूंध ही यूज करना है मैंने यहाँ पर red कलर के food कलर का यूज किया है जब हम कलर को डाल के पेश्ट को अच्छे से mix कर लेंगे तब हम देखेंगे कि यह एकदम से strawberry का ही लुक देने लगा है तो अब हम छोटी-छोटे बाल्स ले लेंगे या आगर आपके पास ice cream का डबा है तो आप उसका भी यूज कर सकते हैं तो अ है उसे डाल देंगे और फिर हम उपर से pink color से ही थोड़ा सा design बना देंगे आप लोग इसे ऐसे भी रख सकते हैं या फिर मन पसंद कार का design इसके उपर में बना सकते हैं तो हमने यहाँ पर चार बॉल्स लिये हैं और चारो बॉल्स में हमने पेश्ट को अच्छे से डाल लिया है और हमने सेम प्रोसीजर से ही सब में पेश्ट को डाला है और यह देखिए हमारी ice cream अभी आधी बन कर तयार हो चुकी है तो अब हमने बाउस को अच्छे से सजा लिया है और अब हम चलिए हम इसे फ्रीज में दो से तीन घंटे तक के लिए फ्रीज होने के लिए रख देते हैं आज कल प्राया लोगों के घरों में तो फ्रीज होता ही है लेकिन अगर आपके पास फ्रीज नहीं है तो आप लोग इसे कैसे जमा सकती हैं ये भी हम आपको बताते हैं तो यहाँ पर आपको एक मिट्टी का घड़ा लेना है। आप लोगों को यहाँ पर मिट्टी के चोड़े घड़े का यूज करना है, जिसमें चारो कटोरी आसानी से आ जाए। अगर आपके पास चोड़ा घड़ा नहीं है, तो आप सामाने घड़े को भी ले सकते हैं और कटोरी को एक के उपर एक रखना है और एक के उपर एक रखने से पहले आप कटोरी सब के उपर में प्लेट को रख दें और फिर घड़े को पानी वाले बरतन में डुबा के 3-4 घंटे के लिए रख दें आप देखेंगे कि आईस्क्रीम एक दाँ अच्छे से जम गई है और ये खाने के लिए तयार हो चुकी है तो दो घंटे बीट गए हैं और मैंने आईस्क्रीम को फ्री से निकाल लिया है और चलिए अब हम आपको इसको टेस्ट करके दिखाते हैं तो ये देखें हम चमच से कटिंग करके देख रहे हैं तो ये देखें कितने अच्छे से आईस्क्रीम जम कर तयार हुई है और हमारी आईस्क्रीम कितने अच्छे से बनी है आप लोग भी इसे अपने घर में जरूर ट्राइ करें मेरे आईस्क्रीम बनाने का तरीक आप लोगों को पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कर दें और ऐसे ही रेसिपीज देखना चाहते हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें मिलते हैं आपको अपनी नेक्स्ट वीडियो में एक और नई रेसिपी लेकर तब तक के लिए बाई बाई गाईस